स्वागत है आप सभीका हमारे यूट्यूब चैनल computer facts rbl में आज हमारी class होगी upasi computer की class होने वाली है और इसके पहले हमारी जो है total जो classes है वो 10 classes हो चुकी है upasi की ये आपका जो part है वो आपका 11 part है और इस part में आपको पूरा क्या समझना है internet समझना है हम एक बार आपको पूरा देते हैं कि इसमें आपको क्या क्या चीजे पढ़नी है IPv4 हो गया IPv6 हो गया हना इसके बारे में website हो गया वेब page हो गया, downloading हो गया, uploading हो गया, domain name हो गयः, isp हो गया, modem हो गया, उसके बाद आप html language पर सकते हैं, फिर उसके बाद web browsing क्या होते है web browsing के साथтесь साथ आप सर्चिंजन पढ़ सकते हैं, ये सारी शीजे आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, तो आप समझते हैं आप इंटरनेट, देखे इसके ये जो हमारा इंटरनेट का पार्ट होगा, ये आपका पार्ट फरस्ट होगा, वो आपका 11 पार्ट होगा चलिए स्टार्ट करते हैं इंटरनेट सभी लोग इने नाम सुना होगा इंटरनेट तो सबसे पहले जान लेते हैं इंटरनेट का पूरा नाम क्या होता है तो इसका पूरा नाम क्या होता है इंटरनेशनल नेटवर्क होता है क्या होता है एक नेटवर्कों का जाल होता है क्या होता है जैसे आपका क्या होता है वेब होता है जैसे क्या होता है आपका वेब मतलब मकडी का जो जाला होता है उसी तरीके से आपका इंटरनेट पूरे विश्व में क्या है फैला हुआ है अगर हम बात करते हैं इंटरनेट के पूरे ना पूरे विश्म की बात करें तो पूरे विश्म में ये फैला हुआ है अगर हम बात करते हैं इंटरनेट की खोज है वो किसने की थी तो विंट सर्फ ने की थी किसने की थी विंट सर्फ ने की थी और इंटरनेट की जो सुरूआत है वो 1969 में हुई थी क्या था पहला network था पहला क्या था network था और ये आप देखिएगा कि आपके exam में यही questions जो है छप जाएगा advanced research projects administration network इसका क्या होता है full farm होता है एक बार आप इसको जरूर याद कर लिए गा ये अर्पानेट क्या है तो अर्पानेट पहला network है अगर हम कहेंगे अर्पानेट की सुरूरात कब हुई तो भाई जब internet की सुरूरात हुई तो आपको क्या था सन कौन सा था 1969 थी तो यहाँ पे भी आपका क्या हो जाएगा 1969 हो जाएगी 1969 में अर्पानेट की सुरूरात हुई थी अगर बात करते हैं तो military lab में इसको क्या किया गया था, बनाया गया था, अगर हम बात करते हैं कि सबसे पहले कौन सी एक से सी party है, जिसने इंटरनेट पर सबसे पहले अपनी website बनाई थी, तो आपकी BJP जो होगी, वो आपकी सबसे पहले इंटरनेट पर website बनाने वाली एक पहली party थी, जिसको क्या बोलते हैं, भारती जनता party बोलते हैं, अगला है कि भारत में जो इंटरनेट के सुरुआत है, वो कब हुई थ तो भारत में इंटरनेट के सुरुआत 15 अगस 1995 में हुई थी, कब हुई थी 15 अगस 1995 में भारत में इंटरनेट के सुरुआत हो गई थी, अगर बात करते हैं कि किस कमपनी द्वारा इंटरनेट के सुरुआत की गई थी, तो आप समझ सकते हैं, विदेश संचार निगम लिम् आप छाप लीजे यह आपका important है और अभी आपको cyber crime में हम जो भी acts हैं उनके बारे में सारी वीडियो लेके आने वाले हैं cyber crime है उससे आपका SI और SI में questions 3-4 questions तो fix हैं एक ही वीडियो में हम आपको इतना पढ़ा देंगे कि आपकी 3-4 questions बिलकुल fix होने वाले हैं तो यह आपका जो act था यह आपका 17 जून 2021 को पारित हुआ था यह questions आपके अभी जो है मृतक आस्रित में भी questions पूछा गया था और इसके पहले आपका jail warden में questions पूछा गया था यह जो questions है यह बार बार repeat होने वाला questions है आपको याद कर लेना है कि 17 जून 2000 को क्या हुआ था तो IT है इसका मत information Technology मतलब सुचना प्रद्योगी की आगे बात करते हैं तो internet protocol क्या होता है तो देखे internet protocol क्या होता है internet protocol network के बीच में क्या करता है network के बीच में क्या करता है packet को भेजता है अगर हम बात करते है IP address भाई IP address का होता है इसका full farm पहले समझते हैं तो IP का मतलब होता है internet protocol क्या होता internet protocol ये क्या होता है तो आप जो भी internet से जितनी भी device से आप क्या करते हो connect करते हो internet से सब का क्या होता एक एड्रेस होता है और अब आपको बताते हैं एक्जांपल में जैसे माली जी आपका personal क्या है एक mobile है तो mobile में क्या है एक आपका क्या है mobile में number है ताकि आपकी जो internet protocol internet से जो भी device जुड़ी होती है उनकी पहचान के लिए एक विशेज प्रकार का क्या होता है number होता है सभी IP address एक समान नहीं होते हैं इसका मतलब है सभी के mobile number समान नहीं हो सकते हैं जैसे सभी के मकान number समान नहीं हो सकते हैं जैसे आपका bike है आपके bike का जो number है वो समान नहीं हो सकता है जिसे example की तोर पे आप सोड़ सा समझ लिजें कि आप सभी के घर के क्या होते हैं, एक अलग-अलग, एक अलग-अलग क्या होते हैं, number होते हैं, वही आपका क्या होता है, IP address होता है, जब कोई cybercrime होता है, या फिर कोई ऐसे गत्विधी होती है, तो आपका जो पता है, आपकी device का जो पता है, वह कैसे लगा जाता है, तो IP address के द्वारा आपकी device का पता लगा जा सकता है, कि आपकी device कहां से access होई है, अगर हम बात करते हैं, यह important questions है, देख सकते हैं, IP जो है, आपका क्या है, वी 4 है, अब यहाँ पे समझते हैं, IP वी 4 क्या होता है, IP का full farm आपको पता है internet protocol और वी का मतलब होता है version, वी का मतलब होता है version और यह आपका 4 पता ही है, कि यह आपका IPv4, इसका मतलब है कि internet protocol version 4, यह आपका कहा है version 4 है, और यह कितने bit पे काम करता है, यह कई बार questions आपके exam में पूछा जा चुका है, तो यह आपका 32 bit पर काम करता है, कितने bit पर काम कर इसमें 0 से 255 तक के जो है अंग के 4 समू होते हैं कितने समू होते हैं 4 अब यहाँ पर आप एड़ेस देखते हैं तो यहाँ पर जो वैलू होगी वो 255 से 256 आपकी अगर वैलू आ रही है तो यह पूर तरह से क्या है पूरी तरीके से आपकी गलत है 255 से जो यहाँ पर मतलब है कि पहला पार्ट हो गया दूसरा पार्ट तीसरा पार्ट और चौथा पार्ट यह जब 4 पार्ट को हम अलग करते हैं तो हमें केवल 3 डौट की अवासकता होती है अब यहाँ पे देखते हैं कि आपका जो IP address है यहाँ पे देखिए 161 लिखा हुआ है 0.25, 0.32, 0.0 अब यहाँ पे अगर हम कह रहे हैं तो एक्सो आपका 56 कर सकते हैं या फिर हम इसको 200 maximum 55 कर सकते हैं आपका बाइक है जिसे हम बाइक के बात करते हैं पहले क्या था आपका ए था उसके बाद यूपी था फिर आपका जो जैसे माने ये 33 है यूपी 33 हो गया उसके बाद फिर 4 डिजिट यहाँ पर देदिये जाते थे हाँ यहाँ पे चार डिजिट एक मिनट यहाँ पे चार डिजिट दे दिया जाता है जैसे मानेजे 32 और 37 दे दिया गया तो वहाँ पे क्या होता था यूपी उसके बाद ए हो जाता था यूपी 33 हो गया मालीजे ए हो गया 32-35 हो गया लेकिन संख्या बढ़ने के कारण यहाँ से क्या हो रहा देखिए यहां पे यूपी के साथ-साथ आपका क्या बढ़ तो यहाँ पे हमारी जो बाइक हैं उनकी कि संख्या क्या हो रही बढ़ रही है तो यहां पे हमें संख्याओं में भी बढ़ उत्री करनी पड़ा रही कुछ ना कुछ हमें चेंज करना पड़ा रहा है यहां पे आप देखेंगे तो इसमें क्या किया गया था इसमें किया गया कि आपका यह जो इंटरनेट प्रोटोका और कई गुना ज्यादा डेटा को रखेगा कई सारी डिवाइसे को एक साथ जोड़ने का कारी करेगा अगर बात करते हैं यह किस पर काम करता है यह जो है 4 Hexadismal लंको का आठ समु होता है मतलब 8 उसका आठ अंको का समु होता है देखें यह कितने का होता है आपके यहां पे देख सकते हैं तो यहां पे आपके 3, 3, 6, 3, 9, 3, आपके 12 हो जाएंगे यहां पे कितने हो जाएंगे 12 हो जाएंगे लेकिन यहां पे hexa version में आप देखेंगे क्योंकि यह कितने उस पे काम करता है तो यह 128 का करता है और 4 digit होंगे यहाँ पे आपके तीन होते थे, यहाँ पे आपके यह तैसे करके चार हो जाएंगे, इसका मतलब ये एक हो जाएगा, फिर डॉट लगेगा, फिर दूसरा, इसका मतलब आप समझ सकते हैं कितिनी बड़ी आपकी ये IP अड़ेस की अड़ी हो सकती है, आगे बात करते हैं, www बह पेजों का कालेक्शन होते हैं, मतलब आप समझ सकते हैं कि विब साइट कैसे बनेगी, तो विब साइट में अगर आपने HTML पढ़ा होगा, तो आपको विब साइट डिपलब करने के बारे में थोड़ा सा भी नौलेज होगा, तो हम चली हमें स्टार्ट करते हैं, फिर से उनको हम क्या बोलते हैं तो उनको हम web pages बोलते हैं अगर बात करते हैं website किसका collection होता है तो ये website में आपको किसी भी website में आपको text मिल सकता है, idea मिल सकता है, video मिल सकता है, animation मिल सकता है, image मिल सकता है, graphics मिल सकता है इन सबसे मिलकर क्या बन जाती है आपके एक संपूर्ण वेब साइट बन जाती है अगर हम बात करें कि वेब पेजिस तो आपको पता हो गया कि वेब पेजिस क्या होते हैं वेब पेजिस का मतलब है कि जो भी आपके इंटरनेट के पेज होते हैं उन्हें वेब पेजिस बोलत वो सिधे हमारी विपेस पे convert हो जाती है HTML का full farm क्या होता है तो hypertext markup language होता है यह क्या है एक प्रकार से web programming language है HTML क्या है एक प्रकार से web programming language है आगे बात करते हैं कि इसको translate कौन करता है तो आपको ज़ापको HTML होता है उसको translate करने के लिए यानि कि web page को translate करने के लिए हमें web browser का प्रियोग करना होता है किसका प्रियोग करना होता है web browser का प्रियोग करना होता है आगे बात करते हैं downloading सभी लोगों को पता ही होगा एक line में हम आपको बता देते हैं downloading क्या होता है तो downloading जब कोई file जो है server से client पर भेजे जाती है तो उसे हम क्या बोलते हैं downloading कहते हैं थोड़ा सा हमें एक figure बना के आपको समझा देते हैं ये माल लिजे आपके क्या है client है client का मतलब होता है कि जैसे हम लोग जो computers use करते हैं वो client होते है server आपका main computer होता है अगर कोई चीज server से आपके computer में पहुच रही है अगर आपका कोई भी file अगर server ये server आप समझ लिजे और ये client समझ लिए client है client 1, client 2, client 3 अगर यहाँ से file आपकी यहाँ पर आ रही है देखिए यहाँ से file यहाँ पर आ रही है इसका मतलब है कि वो file server से नीचे आ रही है, तो इसका मतलब वो down होगा, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, downloading बोलते हैं, अगर uploading की बात करेंगे, तो जब कोई file आप client से server तक भेजते हैं, तो उसे हम क्या बोलते हैं, तो उसे uploading कहते हैं, uploading का मतलब आप समझ सकते हैं, कि हमारे जो computer हैं, वो नीचे हैं, और server आप से क्या है, उपर है, तो उपर भेजने के लिए हमें क्या करना होगा, uploading, और नीचे लाने के लिए हमें क्या करना होगा, downloading करना होगा, चलिए start करते हैं, आगे, तो आगे आपको downloading और uploading, समझ में आगे होगी बात, देखें, जब कोई client, ज जिसको हम file transfer protocol बोलते हैं, मतलब क्या होता है, file transfer protocol का, तो इसका use क्या होता है, किसी भी file को क्या करना, transfer करना, downloading करते समय, या फिर uploading करते समय, इसका work होता है, आगे बात करते हैं, कि domain name क्या होता है, Domain Name से कोसंस आपका पूछा जाता है कि Domain Name क्या होता है देखी, Domain Name से क्या होता है कि बहुत सारे जिसे IP Address हो गया तो उसे हमें याद करने में क्या होती है, कठनाई होती है तो उसे हम क्या करते हैं, कि एक जो है इसको हम सब्दों में विभाजित कर देते हैं जैसे आपका एक सब्द हो गया dot com, जैसे आपने बहुत सुना होगा dot com, अगर dot com लगा हुआ है तो आपको समझना है वो website कौन से है, commercial है, website groups की website है, अगर edu लिखा हुआ है तो इसका मतलब education है, अगर .gov लिखा हुआ है तो government की website है, अगर mil लिखा हुआ है, तो military के है, dot net लिखा हुआ है, तो आपका networking के लिए है, अगर .org लिखा है, तो organization के लिए है, अगर हम बात करते हैं, CEO के लिए है, तो CEO किसके लिए है, company के लिए है, अगर .in आप domain खरीते हैं, लेते हैं, तो वो किसके लिए है, India के लिए है, तो आपको ये domain name जरूर एक बार द देख लेने हैं, यह आपके domain name है, important जो भी domain name थे, हमने आपको पूरा बता दिया, और उसके बाद हम बात करते हैं, ISP का मतलब होता है internet service provider, क्या होता है internet service provider, वहाँ company'yayah होती हैं, जो internet की service provider, यह फिर internet को access बदान करती हैं, ऐसी company'yayah, जो आपको यह simply समझना है, कि ऐसी company'yayah, जो आपको internet की service provide करवाएंगे, जैसे आपका geo हो गया सबसे, आप समझी रहे हैं, रेलाइन्स हो गया, V.I. मतलब समझ रहे होगे V.I. का मतलब क्या है, Voda और आपका आइडिया मर्ज हो गया है Airtail है, Basinal है, ये सारी सिज़े आपकी क्या है तो ISP है, Internet Service Provider है और आपका जो Basinal का Full Farm क्या होता है भारती, संचार, निगम, Limited इसका Full Farm होता है आगे बात करते हैं, Modem की तो Modem क्या है, सबसे पहले समझते है यह एक Input और Output Device दोनों है एक बार फिर से याद कर लिजेगा Input, Output Device है, ये दोनों लेकिन Questions में पूछा क्या जाता है कि Modem कौन सी Device है, तो ये Communication Device है कौन सी Device है, Communication Device है इसका पूरा नाम Modulator और Demodulator होता है Modulator and Demodulator इसका Full Farm होता है ये क्या करता है, Digital Signal को Analog Signal में क्या कर देता है, Convert कर देता है ये भी Questions काई बार पुशा गया है कि Digital Signal को Analog Signal में Convert करने वाला, जो है करने वाली कौन सी Device है, तो आपको Answer बताना है Modem आपका हो जाएगा और Modem आपको पता है कि हम लोग इससे क्या करते है Internet की Service को Access करते है आप बात करते है, DSL क्या है DSL, तो DSL का मतला गोटा Digital Subscriber Line होता है ये क्या करता है, कि Telephone Network के माध्यम से Internet जो है, Access प्रदान करने के सुवधा देता है, ये क्या करता है कि Delis क्या करता है, जो भी आपके Telephone होते है, Network, उसके माध्यम से आपको ये Internet Access प्रदान करने की कोसिस करता है, सुवधा देता है आप बात करते है, HTML इसका Full Farm ने बताई दिया है, कि Hyper Text Markup Language Hyper Text Markup Language HTML एक Web Page Designing Language है, ये क्या है एक Web Page Designing Language है आपने बताया था, Web Page क्या होते है तो Web Page हम Internet के Page को Web Page कहते है आगे बाग करते है तो आपका आता है Web Browsing Software क्या आता है Web Browsing Software Web Browsing Software क्या होता है Web Browsing Software होता है कि जो भी आप जो भी आप Internet पे Internet यूज करते हो तो आप जिस Browser के माध्र, जिस Software के माध्र से इंटरनेट को access करते हो, चलाते हो, उसे हम क्या बोलते हैं, वेब browser बूलते हैं, वेब browser अगर आपके computer में वेब browser नहीं है तो अप internet को access नहीं कर सकते हो, इंटरनेट को नहीं चला सकते हो, यह आपण अपका internet चलाने का एक platform है, य बात करते हैं कि यह क्या है तो HTML पर बने पेस को यह क्या करता है ट्रांसलेट करता है अब सबसे इंपॉटेंट क्या है कि Internet Explorer क्या है यह question पूशा जाता है कैसे इसमें question पूशा जाते हैं by default पाया जाता है और इसका symbol आप देखे होंगे कि E की तरीके से बना होता है E की तरीके से इसका symbol कुछ इस तरीके से बना होता है आप देख सकते हैं इंटरनेट पे अगर बात करते हैं और कौन-कौन से web browser हैं तो आप web browser देख सकते हैं आपका ये क्या है तो ये सब आपके web browser है जैसे Google Chrome है तो Google Chrome को किस company द्वारा बना जाता है Google के द्वारा बना जाता है अगर हम Google केवल बात करेंगे केवल Google का तो Google क्या हो जाएगा आपका search engine हो जाएगा लेकिन Google Chrome जोड़ देंगे तो वो आपका web browser हो जाएगा मुर्जिला Firefox जो है आपका ये by default आपका Linux में मिलता है कहाँ पर मिलता है Linux operating system में by default ये आपका मिलता है इसको हम क्या बोलते हैं web browser ये सारे web browser है आपके ओपेरा क्या है ये भी आपका एक प्रकार का web browser है और उसके बाद ये इसकी जो खोज है 2000 में हुई थी जो है आपकी सपारी web browser है फिर उसके बाद आपका आता है Slim JET आता है browser उसके बाद Max10 आता है उसके बाद Slim browser आता है Slim देखिए दूनों एक ही है ये browser Net Escape आपका आता है browser यह आपका 2007 में बना था आप बात करते हैं सर्च इंजन कुछ important है थोड़ा सा PDF हमारी इधर से उधर हो गई तो हम बात करते हैं सर्च इंजन क्या होते हैं तो सर्च इंजन की तो सर्च इंजन देखे क्या है क्या होते हैं तो सर्च इंजन क्या होते हैं जो भी हम क्या करते हैं search करते हैं खोजते हैं तो किन के द्वारा हम खोजते हैं तो हम search engine के द्वारा खोजते हैं तो सबसे पहले जिसे आपका गया Google Google क्या है एक प्रकार का search engine है और सबसे popular जो search engine है वो आपका क्या है Google है सबसे popular आपका Lycos है ये सब आपके क्या है तो ये सब आपके search engine है आप एक बार इनको जरूर देख लीजेगा क्योंकि एक्जाम में कैसे questions पुछा जाते हैं कि लिखा होगा कि निमने लिखित में से कौन सा एक आपका search engine है वहाँ पे आपके चार options दे देंगे माली जे ये आपके क्या है ये आपके options हो गए उसके बाद यहाँ पे question पुछा गया निमने लिखित में से कौन सा search engine नहीं है माली जे हम यहाँ पे देते हैं Google Chrome यहाँ पे क्या देते हैं Google Chrome दे देते हैं तो आप बताएए कि इन में से कौन सा search engine नहीं है तो आप क्या बताएंगे Google Chrome क्या है एक प्रकार का web browser है यहाँ से हमारी वीडियो complete होती है thank you for watching मिलते हैं आपको इस internet के part हम second में यानि कि आपकी जो all over video होगी वो आपकी 12 होगी और जिते भी वीडियो हैं आपने अगर नहीं देखा है तो जरूर देखेगा और हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा thank you for watching मिलते हैं आपको next वीडियो में